जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हमारी एक गाय हीट में कल आई हुई थी और उसको AI करना था, हमने टाइम भी आप लोगों को कल बताया और कल सही समय पे उसको AI किया गया। लेकिन उसके बाद क्या प्रॉब्लम आया, जो धुकमुक वाली बात हो जाती है, जो सब कुछ बढ़िया करके शायद ऐसा कन्फ्यूज़न में एक पैदा हो जाता है कि अब शायद कंसीव करेगी या नहीं करेगी। तो दोस्तों क्या चीज़ है और ये चीज़ को मैं क्यों बताना आप लोगों को पसंद कर रहा हूँ, क्योंकि ये आप लोगों के farm पे भी या घर पे या किसान भाई के घर पे ये चीज़ होता होगा, ये चीज़ आप लोग जानने की ज़रूर प्रयास करते होंगे। तो उस समय क्या आप लोगों को करना चाहिए वो मैं आगे वीडियो में बताऊंगा, और क्या सोचकर आप ज़्यादा चल सकते हैं ये सभी आज इस वीडियो में जानने के लिए मिलेगा। दूसरी चीज़ ये बताऊंगा कि हमने उसको कौन से सीमेन से AI किया, डब्ल्यू डब्ल्यू एस या ए बी एस से, वो भी आगे वीडियो में आपको जानने के लिए मिलेगा। उससे पहले मैं आपको एक ही चीज़ कहूँगा कि हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन भी दबाएं ताकि हमारे आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन जो है वो मिलता रहे। दोस्तों अभी समथिंग दो बज रहा होगा और अभी ऐसा लग रहा है कि farm में कितना सुकून है, सभी बैठी हुई है खा पी कर मस्त से, किसी तरह का कोई दिक्कत हमारे farm पे नहीं है। आ, मैं भैंस वगैरह को भी दिखाऊं कि भैंस को थोड़ा सा ठंड ज़्यादा लगती है, लेकिन इसके भैंस के आंख में आंसू भी नहीं है, किसी तरह का कीची वगैरह नहीं है, जिससे ये मालूम हो कि ठंड इसको असर कर रहा है। ठंड के मौसम में सिर्फ एक हमारी शीतल गाय है जो कह सकते हैं कि क्रॉस ब्रीड में है, थोड़ा ब्रीड में ज़्यादा नहीं है, जिसकी वजह से उसको थोड़ा सा ठंड लगता है। इसका आज बाईसवां दिन होगा जो कि ये हीट में अभी तक नहीं आई है, और उम्मीद तो ये लगाया जा रहा है कि ये 99% कंसीव कर गई है। FOTTAR भी हीट में नहीं आई है, जो कि उसका कुछ दिनों के बाद हम लोग ने बताया है कि कंफर्म करके बताऊंगा। अब हमारी जो गाय है, हम टॉपिक पे आते हैं। हमारी ये गाय है हमरा, इस गाय के साथ हमारा प्रॉब्लम क्या हुआ, यहाँ पे आप जो देख रहे हैं गाय बिल्कुल स्वस्थ है, किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं, फुल हीट में आई, काफ़ी बढ़िया हीट था, इसमें कोई शक नहीं था कि हीट ख़राब था, हीट बढ़िया था। लेकिन कुछ लोगों से बात करने के बाद कुछ धुकमुक वाला काम हुआ, जैसे डीसी डालना, गैना रिच लगाना। हालांकि ये दोनों हमारे हिसाब से ज़रूरी नहीं था, लेकिन खैर हमसे सीनियर लोग हैं, अगर उनके मुताबिक अभी चलने पड़ता है। मैंने वैसा ही किया, डीसी इसको डालकर रात में लगभग नौ बजे हमने डीसी डाला, दस बजे इसको AI किया, इसलिए कि जो थोड़ा मोड़ा भी अगर इन्फेक्शन है या स्वेलिंग बचदानी के अंदर होगा, डीसी डालने के बाद वो ठीक हो जाता है और कंसीव करने का चांस जो है बढ़ा देता है। डीसी हम लोग इसलिए भी डालते हैं, जो गाय रिपीटिंग कर रहा है, किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं है, उसमें डीसी डालकर AI किया जाए तो कंसीव चांस जो है वो बढ़ जाता है। मैं आपको दिखाऊं कि उसके बाद क्या हुआ। सुबह में हम उठते हैं तो सुबह देखते हैं हल्का डिस्चार्ज था, लेकिन उसके बाद खाने पीने के बाद जो है वो हल्का ब्लड आया और डिस्चार्ज के साथ था, गाढ़ा था। उसके बाद हम लोग काफ़ी डॉक्टर लोग से बात किए, लेकिन सोल्यूशन ये निकला कि इसको अब दोबारा AI नहीं किया जाए और नहीं भी किया गया। अब बात आती है कि ब्लड, यहाँ पे आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये ब्लड है।
ब्लड इस तरह का दो बार आ गया, यानी एक कह सकते हैं कि आठ बजे के बाद, यानी दस बजे के करीब सुबह में, और अभी दो बज रहा है, ये दूसरी बार इस तरह का ब्लड आपको मैं दिखा रहा हूँ। ब्लड आता क्यों है? ब्लड देखिए, ब्लड देखने के बाद लोग किसान घबरा जाते हैं कि ब्लड आ गया, अब ये कंसीव नहीं करेगी। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। ब्लड तभी आता है जब इसका हीट टूटता है। हीट टूटने के बाद ज़्यादातर ब्लड किसी गाय में आता है और किसी गाय में नहीं आता है। जैसा कि हमने तीन बार एआई कर चुका है अपनी बछड़ी रानी चालीस एक सौ सोलह का जो यहाँ पे है, इसका ब्लड हमेशा आ रहा है। और हमें पिछले बार ही डीसी डालकर एआई करना था, क्योंकि उससे क्या होता है कि कंसीव कर जाती है, वो कंसीव नहीं कर रही है। तो इस बार अगर फेल होता है तो हम लोग उसको भी डीसी डालकर एआई करेंगे। डीसी डालने का एक रिजल्ट लिया हूँ मैं वो शीतल पे, जो कि अब तक हीट में नहीं आई है, और एक बार में भी वो कंसीव करती है, उसका तो खैर बात ही अलग है, कुछ वो निराली गाय है। लेकिन अगर इस तरह का ब्लड आ जाना, तो ब्लड जब इस तरह का आप देखने के लिए मिलता है, जब आपको पूरा गाढ़ा ज़्यादा, तो आप एआई नहीं करें, उस वक्त एआई करने का कोई मतलब नहीं होता है। ब्लड अगर हल्का फुल्का है या डिस्चार्ज ऐसा है जो मतलब पांचों फिंगर पे आप लपेटना चाहें तो लपेट सकते हैं, उस तरह का अगर है डिस्चार्ज तो आप दोबारा एआई करें। दोबारा एआई करेंगे तो उसमें फिर कंसीव रेट आपका ज़्यादा हो जाएगा। तो ब्लड से घबराना नहीं, यही प्रॉब्लम आया है और इसी वजह से हम लोग धुकमुक में ज़्यादा हो गए कि ब्लड इसका ज़्यादा हो गया। तो लोग बड़े डॉक्टर जो सीनियर डॉक्टर हैं उनका मानना यह है कि ब्लड जब आ जाता है तो उसके बाद दोबारा एआई नहीं करें, उससे कोई मतलब नहीं। अगर कंसीव करना होगा तो एक स्ट्रॉ में भी वो कंसीव कर जाएगी। तो दोस्तों आज मुझे यही बताना था कि ब्लड से कभी घबराए नहीं। अगर ज़्यादा ब्लड है, डिस्चार्ज के साथ है, डिस्चार्ज ऐसा है कि आप फिंगर पे आप उसको घुमा सकते हैं जिधर चाहें उधर, तो आप दोबारा एआई करें। बाकी सब कुछ बढ़िया है। अब बात आती है कि हमने उसको सीमेन कौन सा लगाया, तो सीमेन हमने एबीएस का आर्माडा सेक्सल सीमेन लगाया है, जो कि पंद्रह सौ रुपया उसका समथिंग हम लोग को रेट पड़ता है, और उसी सीमेन से हमने एआई किया है। डब्ल्यू डब्ल्यू एस का बात चल रहा था, लेकिन भैया का ख्वाहिश था कि A B S sex semen लगाओ ताकि बछड़ी आ जाएगा तो बढ़िया रहेगा, इसलिए हम लोग सेक्स सीमेन लगाए। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलता हूँ फिर किस नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो बढ़िया लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दें। Thank you.